नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Buxar Khabar डेली बुलेटिन में आपका स्वागत है। newsbulletin के स्पॉन्सर्स हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता, यमुना चौक बक्सर।
नजर डालते हैं बुलेटिन की प्रमुख सुर्खियों पर। चौसा के बनारपुर गाँव में हो में रही गहमा गहमी, पहुँचे सुशील मोदी समेत कई नेता। 18 को समाधान यात्रा में मुख्यमंत्री आएँगे बक्सर, प्रशासन की बड़ी चुनौती। मंत्री अश्विनी चौबे का मौन अनशन दोपहर में होगा समाप्त, पहुँच रहे हैं विजय सिन्हा। नगर परिषद के नवनिर्वाचित प्रतिनिधियों को दिलाई गई शपथ। चौसा पहुँचे चिराग पासवान के काफिले से सिपाही घायल। थानाध्यक्ष और सीओ के खिलाफ ग्रामीणों ने दायर किया कोर्ट में परिवाद। सुशील मोदी का सवाल, हर सरकार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार फिर भी समस्याओं का समाधान क्यों नहीं? भड़के आक्रोश के कारण थर्मल पावर को 25 करोड़ का हुआ है नुकसान।
कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर।
बुलेटिन की पहली सुर्खी है, चौसा के बनारपुर गाँव में नेताओं का बीते दिन शुक्रवार को दिन भर आना जाना लगा रहा। लोजपा के नेता चिराग पासवान, जाप के पप्पू यादव, राजद के सुधाकर सिंह तथा भाजपा के सुशील मोदी आदि वहां पहुँचे। हालाँकि सुधाकर ने मीडिया को एक बात कहकर राज्य सरकार का बचाव किया कि हमारी सरकार हाल फिलहाल आई है, जिसका जवाब सुशील मोदी ने दिया, उसकी चर्चा हम आगे करेंगे। इतना आपको हम बता दें, बीते दिन शुक्रवार को नेताओं के आने जाने की वजह से बनारपुर गाँव में पूरे दिन गहमा गहमी का माहौल रहा। पप्पू यादव ने तो राज्य सरकार को नीतियां बदलने तक का की सलाह दे डाली। आखिर बिहार में उद्योग कैसे लगेंगे? बिहार सरकार अगर इस तरह से लाठी चलाएगी, उसे अपनी नीतियों में बदलाव करना चाहिए। सुशील मोदी भी वहां गए तो उन लोगों से कहा, आप धरना जारी रखें जब तक मांग पूरी नहीं होती है। वे पीड़ित परिवार से मिलने भी गए। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार 18 जनवरी को समाधान यात्रा के तहत बक्सर पहुँच रहे हैं। मुख्यमंत्री सचिवालय द्वारा जारी किए गए नए परिवर्तित रूट से यह जानकारी मिली है। पहले उनका 18 जनवरी को कार्यक्रम बिहार के दूसरे हिस्से में था, लेकिन उस हिस्से में पड़ रही कड़ाके की ठंड और कुहासे को देखते हुए प्रोग्राम परिवर्तित कर दिया गया है। इस वजह से जिला प्रशासन परेशान हो गया है। जिला प्रशासन मुख्यमंत्री के तैयारी को लेकर के बेचैन है।
बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, अंबेडकर चौक पर पिछले 24 घंटे से स्थानीय सांसद सह केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी चौबे मौन अनशन पर बैठे हुए हैं। किसानों पर अत्याचार और रामचरितमानस के अपमान को लेकर के उनका यह 24 घंटे का मौन अनशन आज दोपहर 12 बजे समाप्त हो रहा है। सूचना के अनुसार भाजपा विधायक दल के नेता विजय सिन्हा भी आज पहुँच रहे हैं। उनके साथ बिहार के कई अन्य भाजपा के विधायक और बड़े नेता बक्सर आ रहे हैं। यह लोग चौसा भी जाएँगे और किसानों पर हो रहे अत्याचार और उनको मुआवजा दिलाने की वकालत करेंगे। बुलेटिन की चौथी सुर्खी है, नगर परिषद के नवनिर्वाचित प्रतिनिधियों को बीते दिन नगर परिषद के सभागार में शपथ दिलाई गई। जिलाधिकारी अमन समीर ने इसके लिए अपर समाहर्ता प्रीतेश्वर प्रसाद को नामित किया था। उन्होंने मुख्य पार्षद कमरून निसा, उप मुख्य पार्षद इसरत बानो आदि को शपथ दिलाई। इसके अलावा कुल बयालीस पार्षदों को भी शपथ दिलाई गई। हालाँकि मुख्य पार्षद और उप मुख्य पार्षद को अलग तथा अन्य पार्षदों को, कुल बयालीस पार्षदों को सामूहिक रूप से। वहीं दूसरी तरफ़ चौसा के सभा, प्रखंड सभागार में सदर एसडीएम धीरेन्द्र कुमार मिश्रा ने वहाँ की मुख्य पार्षद किरण देवी, उप मुख्य पार्षद सविता देवी सहित कुल चौदह पार्षदों को शपथ दिलाई। सूचना के अनुसार चौसा में महिलाएँ दस और पुरुष छः, अर्थात कुल सोलह लोगों को शपथ दिलाई गई। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, चौसा पहुँचे चिराग पासवान ने किसानों के जख्म पर मरहम लगाए, उनके साथ खड़े रहने के वादे किए और वाहवाही लूटी। लेकिन लौटने के दौरान उनके काफिले से एक सिपाही चोटिल हो गया, जिनका नाम श्रवण कुमार है। वे मूल रूप से खगड़िया के रहने वाले हैं। जब काफिला लौट रहा था तो उनकी एक गाड़ी के जद में उसका बायां पैर आ गया और लहूलुहान हो गया। हालाँकि मीडिया में यह खबरें आई, चिराग के काफिले ने सिपाही को धक्का मारा। मामला ऐसा नहीं था, भीड़ में उनका पैर वाहन की जद में आ गया था। फ़िलहाल घायल श्रवण कुमार को उपचार के लिए सदर अस्पताल में दाखिल कराया गया है। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, ग्रामीणों द्वारा धरना दिया गया। थर्मल पावर के मुख्य गेट पर 10 तारीख को धरना दिया जाना और फिर प्राथमिकी दर्ज होना और उसी रात पुलिस द्वारा बनारपुर गाँव में नामजद किए गए लोगों के ऊपर हमला करना। हालाँकि इस पूरे मामले में प्रशासन की दो गलतियाँ साफ़ रही, कुछ लोगों को विशेष कर चिन्हित किया गया, दूसरा उन्हीं को टारगेट कर रात में लाठियाँ चलाई गई। इस मामले में ग्रामीणों ने भी न्यायालय की शरण ली है, वहाँ एक परिवाद दायर किया गया है जिसमें थानाध्यक्ष रहे अमित एसआई चंद्रशेखर, बीस अज्ञात पुलिसकर्मी, चौसा अंचल के सीओ ब्रिज बिहारी तथा एसटीपीएल के विशेष कार्य पदाधिकारी मनोज कुमार के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया गया है।
बुलेटिन की सातवीं सुर्खी है, बनारपुर गाँव पहुँचे पूर्व उप मुख्यमंत्री सह राज्यसभा सांसद सुशील मोदी ने किसानों को यह सलाह दी, आप जेल जाने से नहीं डरिए और संघर्ष तब तक जारी रखिए जब तक आपकी समस्या का समाधान नहीं हो जाता। बातचीत के क्रम में उन्होंने दोषी पुलिसकर्मियों के खिलाफ कार्रवाई करने की भी बात कही। साथ ही जब मीडिया ने यह सवाल किया कि राजद के लोगों का कहना है हमारी सर, सरकार तो अभी हाल फिलहाल आई है, भाजपा के लोगों ने समस्या का समाधान नहीं किया, इस पर उन्होंने उन्होंने व्यंग कसते हुए कहा, सरकार का हिस्सेदार कोई भी रहा हो, मुख्यमंत्री तो नीतीश कुमार ही है, आखिर उन्होंने इन समस्याओं का समाधान क्यों नहीं किया।
आरजेडी के जो नेता लोग आए थे कि भाई हम तो अ, कुछ दिनों से सरकार में हैं, इससे पहले थे अ, तो बीजेपी वाले लोग ही थे, तो उन लोगों ने भी तो इनका मांग पूरा नहीं किया।
कोई भी सरकार हो, देखिए हम लोग को तो मुझे तो पता नहीं है, मैं तो दिल्ली से आ रहा हूँ, कोई भी सरकार हो, सवाल तो है कि चार महीने से वो भी तो सरकार में है ना, तो उन्होंने क्यों नहीं, मान लीजिए हम लोगों ने नहीं समाधान किया, लेकिन उन्होंने क्यों नहीं समाधान, नौ अगस्त के बाद तो वही लोग सरकार में है और हम लोग के समय में तो कम से कम इस तरह का कांड नहीं ना हुआ, ये नियम पिटाई की घटना नहीं ना घटी, तो समाधान का मुख्यमंत्री तो नीतीश कुमार है ना। देखिए आरजेडी हो या कांग्रेस हो या बीजेपी हो, मुख्यमंत्री कौन है? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार है। और नीतिगत निर्णय लेने का अधिकार केवल मुख्यमंत्री को होता है, कोई दूसरा मंत्री भी चाहे तो नीतिगत निर्णय नहीं ले सकता। तो मुख्यमंत्री को पूरी जानकारी जरूर होगी, क्योंकि पार्टनर बदल गए लेकिन मुख्यमंत्री तो वही है ना, तो इसलिए ये उनका दायित्व तो बनता था। और 2013-14 के बाद रिवाइज नहीं हुआ, क्यों नहीं रिवाइज हुआ? रिवाइज किया जाना चाहिए। ये, ये तमाम सवाल हैं जिन सवालों का समाधान चाहिए।
अब चलते चलते आपको बुलेटिन की आठवीं सुर्खी से अवगत करा दें। 11 जनवरी को चौसा थर्मल पावर में जो उपद्रव के बाद नुकसान हुआ है उसकी जानकारी अब मीडिया के सामने आ गई है। एसजेवीएन के अधिकारियों के अनुसार पाँच करोड़ रुपए की संपत्ति का नुकसान हुआ है, जबकि वहां कार्य देख रही एलएनटी कंपनी का कहना है उसे 20 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। कुल मिलाकर इस उपद्रव की भेंट 25 करोड़ रुपए की संपत्ति चढ़ गई है। इसमें सर्वाधिक नुकसान वाहनों और सामग्री के जलने का हुआ है, जबकि कई पुलिसकर्मी भी घायल हुए थे। आज की बुलेटिन बस इतना ही। आप देख रहे हैं buxar खबर। हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।